Good morning guys, very good morning to all of you. आवाज आ रही है आप लोगों को? एक बार फटाफट बता दीजिए। हम अपनी क्लास को शुरू करते हैं और थंबनेल में आपको टॉपिक दिख ही गया होगा, है ना। <clears throat> Anushka zero in five G, Rajveer, Amit, Pramod, very good morning to all of you. आवाज आ रही है आप लोगों को? एक बार फटाफट बता दीजिए भाई, भाइयों और बहनों, मतलब सब लोग। ठीक है, शुरू करते हैं अपनी क्लास को। सबसे पहले दोस्तों स्वागत है आप सबका StudyIQ IAS Hindi के प्लेटफॉर्म पे, और आज हम पढ़ने वाले हैं गुटनिरपेक्ष आंदोलन। सबसे पहले मैं आप लोगों को ना पूरा डिटेल से बताऊंगी, है ना, एक घंटे अच्छे से डिस्कस करेंगे क्योंकि यहाँ से क्वेश्चन बन सकते हैं सीधा मेंस में, पीटी में भी बनता है, ध्यान रखना। पीटी में तो फैक्चुअल बेसिस पे बनेगा कि भाई कब स्थापित हुआ, कितने सदस्य हैं, हेडक्वार्टर से रिलेटेड, अध्यक्ष की व्यवस्था से रिलेटेड, यहाँ से क्वेश्चन बन सकता है। लेकिन मेंस में ना सीधा थॉट पे क्वेश्चन बनेगा कि आखिर क्या कारण थे, क्या परिस्थितियां थी, उसमें गुटनिरपेक्ष आंदोलन कैसे विकसित हुआ, है ना। कुछ कुछ चीजें मैं आपको पहले भी बता चुकी हूं, और वर्तमान में क्या प्रासंगिकता है गुटनिरपेक्ष आंदोलन की, इस सबको हम डिटेल से, वॉइस क्लियर है ना, ठीक है, इन सबको हम डिटेल से पढ़ेंगे। तो सबसे पहले जिस भी स्टूडेंट को StudyIQ के कोर्स में एडमिशन लेना है, ध्यान रखिएगा StudyIQ की ऐप या वेबसाइट पे जाके फटाफट एडमिशन ले लें। और याद रखना, जब आप एडमिशन लेते हैं तो उससे पहले आपको L D L I V E L D live code का प्रयोग करना है। इस कोड के साथ आपको पूरा कोर्स यानी पीटी प्लस मेंस, ये पूरा फाउंडेशन कोर्स है, मात्र अठारह हजार नौ सौ निन्यानवे रुपए में मिल जाएगा। आंसर राइटिंग, मेंटोरशिप, बहुत सारी सुविधाएं आपको इस कोर्स के साथ मिलेंगी। साथ ही दोस्तों आप पीडीएफ से रिलेटेड यदि इंफॉर्मेशन चाहते हो कि पीडीएफ कहाँ मिलेगी आपको पूरी क्लास की, तो पीडीएफ आपको इस Telegram channel LALITA DAHIYA academy Telegram channel पे आपको इस क्लास की या हर क्लास की पीडीएफ इसी टेलीग्राम चैनल पे मिलेगी आपको। इसके साथ आपको आप मेरे इंस्टाग्राम और मेरे Facebook page LALITA DAHIYA academy से भी जुड़ सकते हैं। बात कर लेते हैं दोस्तों, सबसे पहले तो मुझे ये बता दो, अभी तक मैंने जितना पढ़ाया, कल की क्लास भी काफी इंटरेस्टिंग थी जिसमें हमने विदेश नीति के सिद्धांत देखे थे, प्रिंसिपल्स ऑफ फॉरेन पॉलिसी, और जिसमें हमने कुछ मूलभूत सिद्धांतों को डिटेल से पढ़ा था, है ना, ध्यान रखना। ये यथार्थवाद हमने पूरा कंप्लीट कर लिया था, भारतीय विदेश नीति में कैसा उसका प्रयोग होता है। आज हम गुटनिरपेक्षता पे आ गए, तो हमने डिटेल से पढ़ा था। किसी भी बच्चे को वहां तक अगर दिक्कत है कुछ तो मुझे बता दो।
क्या बोल रहे हो दीक्षा भारद्वाज? मैम मैंने आपकी पहले वाली क्लासेस नहीं लगाई थी, तो क्या मैं पहले वो पढ़ूं या आप वो पढ़ लेंगी तो आपको और अच्छे से समझ में आएगा, क्योंकि पूरा बेसिक्स मैंने इतने शिद्दत से समझाया है, मैंने अपनी तरफ से अपना हंड्रेड परसेंट देने का प्रयास किया है, बाकी आप लोगों को भी समझ में आया होगा। लेकिन यदि आप शुरू से ये क्लासेस कर लेते हैं ना, तो आईआर का जो थ्योरेटिकल पोर्शन है, जो हमें पढ़ना चाहिए और हमें पढ़ना जरूरी है, वो आपको पूरा का पूरा समझ में आ जाएगा। ठीक है बच्चे, दीक्षा ध्यान रखना। ऑल क्लियर है, किसी को कोई डाउट नहीं है? बहुत बढ़िया, एक बार थम्स अप दे दो इसी बात पे भाई, वीडियो को लाइक कर दो सबसे पहले तो कृपया करके, अगर समझ में आ रहा है। जितना शेयर कर सकते हो उतना शेयर कर दो, क्योंकि कहीं ना कहीं आप लोगों का शेयर बनता है यार, आप लोगों के ऊपर इतनी मेहनत हो रही है, रात में पांच बजे सोई हूँ, नौ बजे आपके सामने हूँ, ठीक है। तो शेयर करो फटाफट और चैनल को सब्सक्राइब करो यदि नए हो तो। अब आते हैं हम टॉपिक पे। देखो, गुट निरपेक्षता, इसका ना एक बार पृष्ठभूमि समझो, ये तो हम बाद में देखेंगे। 1945 प्रथम द्वितीय विश्व युद्ध का अंत हुआ। जैसे ही 1945 में सेकेंड वर्ल्ड वॉर का अंत होता है, कहीं ना कहीं यूरोपीय जो एक धड़ा था, यूरोपियन जो कंट्रीज थी, जो कहीं ना कहीं पहले बड़े स्तर पे उपनिवेश को संचालित कर, उपनिवेशों को संचालित करती थी, वो शक्तियां कमजोर पड़ गई, क्योंकि भाई युद्ध यूरोप में ही हुआ बेसिकली। तो वैसे तो पूरे विश्व युद्ध बोला जाता है, लेकिन मेन धरती कहाँ थी जहां पे युद्ध देखने को मिला, तो यूरोप। यूरोप की शक्तियां डूब गई भाई, साम्राज्यवाद का सूरज डूब गया, यूरोप की शक्तियां कमजोर पड़ गई। ऐसे में विश्व के दो बड़े ग्रुप उभरे, ध्यान से सुनना इस बात को, एक तरफ है यूएसए, एक तरफ है यूएसएसआर। यूएसए पूंजीवादी विचारधारा को लेकर आगे बढ़ रहा था और यूएसएसआर साम्यवादी विचारधारा को लेकर आगे बढ़ रहा था। अच्छा, इसी क्रम में तीसरे जो विश्व के देश हैं उनका भी उद्भव हुआ। अच्छा, मुझे ये बताओ कि आखिर इनको ना थर्ड वर्ल्ड कंट्री क्यों कहा जाता है? जो अलग अलग जो विकासशील देश आजाद हुए उपनिवेशों उपनिवेशवाद से, जैसे एशियन कंट्रीज है, अफ्रीकन कंट्रीज है, लैटिन अमेरिका की जो जो देश हैं, इनको तीसरे विश्व के देश क्यों कहा जाता है? कभी सोचा आपने? अच्छा ठीक है, ये तीसरे विश्व के देश हैं तो पहला विश्व का देश कौन सा है? मतलब पहले विश्व के देश, फर्स्ट फर्स्ट वर्ल्ड कंट्री कौन सी है, सेकंड वर्ल्ड वर्ल्ड कंट्री कौन सी है? इसी पे पहले थोड़ी सी डिस्कशन कर लेते हैं। पहले मुझे ये बताओ, कभी सोचा? क्यों नहीं सोचा भाई? तीसरा है तो इसका मतलब दूसरा भी होगा, कोई पहला भी होगा। कौन बताएगा मुझे सबसे पहले?
<laughs> पारस, कोई बात नहीं, कहाँ से पिटाई करेंगे हैं, मतलब गजब करते हो यार। चलो बताओ फटाफट, आखिर तीसरे विश्व के देश क्यों कहा जाता है? फर्स्ट वर्ल्ड और सेकंड वर्ल्ड का क्या मतलब है और तीसरे तीसरे विश्व के देशों का क्या मतलब है, कोई बताएगा? क्या बात है, बहुत बढ़िया चंदन, क्या बात है भाई। श्रेया सुमन का भी ठीक है, कहीं ना कहीं आप यूरोप को पहली दुनिया, दूसरी दुनिया एशिया नहीं। देखो इसमें बिल्कुल सिंपल सा फंडा है, फर्स्ट वर्ल्ड कंट्री बोला जाता है जो पूंजीवादी विचारधारा के राष्ट्र हैं, जो उदारवादी लोकतांत्रिक विचारधारा के राष्ट्र हैं। इसमें हम बेसिकली यूएसए को शामिल कर लेते हैं, यूएसए और उसके समकक्ष राष्ट्रों को हम पहले विश्व के देश मान लेते हैं। और सेकंड वर्ल्ड कंट्रीज में आ जाता है जो साम्यवादी विचारधारा के देश हैं, जो हम ये कह सकते हैं कि कहीं ना कहीं अधिनायक तंत्र, यानी जहां डेमोक्रेसी बड़े स्तर पे देखने को नहीं मिलेगी आपको, साम्यवादी विचारधारा की जो कंट्रीज हैं वो सेकंड वर्ल्ड कंट्रीज बोली जाती हैं, जिसमें यूएसएसआर आ जाएगा, पूर्वी यूरोप के देश आ जाएंगे। और थर्ड वर्ल्ड कंट्रीज का मतलब क्या है कि जो नव स्वतंत्र देश हैं, जो अभी अभी उपनिवेशवाद से स्वतंत्र हुए हैं, उसे तीसरे विश्व के देश कहा जाता है। बात अब समझ में आ गई, पहले विश्व के देश, दूसरे विश्व के देश और तीसरे विश्व के देश किसे किसे कहा जाएगा। बिल्कुल सही बात है मनोज, पूंजीवादी दुनिया पहली, साम्यवादी दुनिया दूसरी, और जो उपनिवेशवाद से स्वतंत्र हुए हैं नव स्वतंत्र देश वो तीसरी दुनिया। तो तीसरी दुनिया के देश नए नए स्वतंत्र हुए थे। अब वो सारी पृष्ठभूमि वही है जो मैंने आपको बताई, बस यहाँ पे इतनी बात समझनी है हमको कि भाई जब दोनों महाशक्तियां स्वतंत्र, जब दोनों महाशक्तियां एक तरीके से स्थापित हो गई, द्विध्रुवीय विश्व की स्थापना हो गई, यानी विश्व के दो ध्रुव थे यूएसए और यूएसएसआर, तो दोनों नव स्वतंत्र देशों को अपने अपने पाले में शामिल करने का प्रयास करने लगे। यहां तक सब बता चुकी हूं आपको, आपको पता भी है। अब जो नव स्वतंत्र देश हैं उनका क्या सोचना था, उनके सोचने के पांच छह आधार थे। एक तो वो ये सोचेंगे कि देखो भाई, हम मुश्किल से तो आजाद हुए हैं, अब हम किसी और शक्ति के अधीन होके काम नहीं करना चाहते। पहला आधार, यानी वो गुटों में शामिल नहीं होना चाह रहे थे। दूसरा आधार ये था कि ज्यादातर जो नव स्वतंत्र राष्ट्र थे उनकी भौगोलिक सीमा भी ना तो यूएसए के नजदीक थी ना यूएसएसआर के नजदीक थी, कि भाई बहुत बड़ा खतरा है, है ना, तो इसलिए वो स्वतंत्र होके काम करना चाह रहे थे।
तीसरा आधार यदि हम देखें, इन नव स्वतंत्र राष्ट्रों में बहुत सारी समस्याएं थी, बुरी तरीके से अलग अलग देशों ने लूटा था इनको, आर्थिक शोषण किया था, है ना। तो बहुत सारी समस्याओं में आप देखोगे गरीबी, निरक्षरता, भुखमरी, धार्मिक दंगे चल रहे हैं, फूट डालो राज करो की नीति करके ये तो निकल लिए चाचा जी। उसके बाद देश में धार्मिक दंगे चल रहे हैं, जातीय दंगे चल रहे हैं, क्षेत्रीय भाषा के आधार पे दंगे चल रहे हैं। तो ऐसे में इन नव स्वतंत्र राष्ट्रों की प्राथमिकता क्या होगी? नव स्वतंत्र राष्ट्रों की प्राथमिकता थी कि भाई हम पहले, हमें शांति चाहिए भाई, हमें किसी गुटबाजी के चक्कर में नहीं पड़ना, हमें विश्व की राजनीति में पिसना ही नहीं है, बात खत्म। इसीलिए NAM यानी गुट निरपेक्ष आंदोलन, गुटों से निरपेक्ष रह के अपने सामाजिक, आर्थिक, राजनीतिक, सांस्कृतिक विकास पे हम ध्यान देंगे, अपने आप को स्टैब्लिश यानी स्थापित करने का काम करेंगे। हम यदि गुटों में शामिल हो गए तो बिना बात के विश्व की जो राजनीति है उसके दुष्चक्र में हम फंस जाएंगे। ये सोचना था इन नव स्वतंत्र देशों का या तीसरे विश्व के देशों का। समझ में आ गया? ये थॉट प्रोसेस काम कर रहा था और यहीं से शुरू होता है गुट निरपेक्ष आंदोलन। अब यदि आपसे कोई पूछे कि भाई गुट निरपेक्ष आंदोलन क्या है, क्या इसकी पृष्ठभूमि है, तो सो, सोते सोते भी बता दोगे कि हाँ भाई ऐसे ऐसे हुआ था, नव स्वतंत्र राष्ट्रों की ये सोच थी, उनकी प्राथमिकताएं अलग थी, तो इसलिए उन्होंने गुट निरपेक्ष आंदोलन की अवधारणा को स्वीकार किया। ठीक है, ये तो है पृष्ठभूमि। अब अब हम आ, आ जाते हैं, यानी वैचारिक और सैन्य गुटों से स्वतंत्र रहते हुए अंतरराष्ट्रीय राजनीति में स्वतंत्र दृष्टिकोण अपनाने के उद्देश्य से बना क्या गुट निरपेक्ष आंदोलन। नव स्वतंत्र राष्ट्रों ने एक तरीके से वैचारिक और सैन्य गुटों से स्वतंत्र रहने की बात अपनाई। अब शीत युद्ध काल में प्रासंगिकता पे मैं बाद में आऊंगी, सबसे पहले हम यहां से शुरू करते हैं गुट निरपेक्ष आंदोलन से। वो मैं स्लाइड आपको बताऊंगी, उसमें दो तीन पॉइंट बहुत अच्छे हैं। देखो, यदि हम देखें गुट निरपेक्ष आंदोलन के बारे में, इसे मैं NAM बोलूंगी बार बार, गुट निरपेक्ष आंदोलन थोड़ा बड़ा लगता है। NAM का उद्भव शीत युद्ध काल के दौरान उन राष्ट्रों के एक संगठन के तौर पे हुआ, यानी एक संगठन है ये कई सारे राष्ट्रों का। वर्तमान में इस, इसमें 120 के आसपास देश शामिल हैं इस NAM में। ठीक है, एक बार एग्जैक्ट डेटा गूगल कर लेना। उन राष्ट्रों का एक संगठन के रूप में हुआ है जो ना तो यूएसए के साथ जाना चाहते थे, ना यूएसएसआर के साथ जाना चाहते थे, बल्कि स्वतंत्र रहते हुए, ये तटस्थ शब्द काट देना, स्वतंत्र रहते हुए अपनी विदेश नीति का अपनी विदेश नीति को फॉलो करना चाहते थे, यानी स्वतंत्र विदेश नीति चाहते थे ये राष्ट्र। यहीं से गुटनिरपेक्ष आंदोलन की शुरुआत होती है। और ध्यान रखना, इसकी 1955 में बांडुंग सम्मेलन होता है, ये सब पढ़ा चुकी हूं आपको। 1955 में बांडुंग सम्मेलन में सब एशिया और अफ्रीका के देश बैठते हैं, विश्व की समस्याओं पे चिंतन करते हैं और कहीं ना कहीं ये जो NAM है ना, इसकी आधारशिला इसी बांडुंग सम्मेलन में रख ली जाती है। यहीं से एक प्रोसेस शुरू हो जाती है कि क्यों ना हम अपना एक संगठन बना ले जो कि गुट निरपेक्ष रहे, है ना। ध्यान रखना, बांडुंग सम्मेलन में इसकी आधारशिला रखी गई थी और इस सम्मेलन में ही बांडुंग के 10 सिद्धांतों को प्रतिपादित किया गया। 10 सिद्धांत अपना लिए गए बांडुंग सम्मेलन में और यही 10 सिद्धांत वर्तमान में NAM के भी सिद्धांत माने जाते हैं कि भाई NAM के क्या सिद्धांत हैं। बात समझ में आ गई, क्या था, कहां से शुरुआत हुई और इसी बांडुंग सम्मेलन के 10 सिद्धांतों को बाद में अपना लिया गया इस गुटनिरपेक्ष आंदोलन में। अब आपको ये देखना है कि बेसिकली भारत, युगोस्लाविया, मिस्र, घाना और इंडोनेशिया, ये पांच राष्ट्र यूजुअली इसमें ना बेसिकली भारत, युगोस्लाविया, भारत, मिस्र और घाना का नेतृत्व याद रख लिया जाता है, लेकिन ये सारी आपको नव स्वतंत्र राष्ट्र दिखेंगे। इन्हों इनके नेतृत्व में NAM की स्थापना हो गई और इसका पहला सम्मेलन 1961 में बेलग्रेड में आयोजित किया गया। 1961 में ये औपचारिक तौर पे संगठित हो गया। साथ ही 2018 तक इसमें 120 सदस्य सम्मिलित थे। ये आपको याद रखने की जरूरत नहीं है, पीटी के पॉइंट ऑफ व्यू से आपसे कभी पूछ सकता है क्वेश्चन, पता है कैसे गहरा बना सकता है। मान लो कभी NAM चर्चा में है और NAM पे क्वेश्चन बनना है तो गहरा क्वेश्चन कहां से बन सकता है। जैसे मान लो आपको, आपने देखा इसमें अफ्रीका के भी देश हैं, एशिया के भी देश हैं, लैटिन अमेरिका और कैरिबियन कंट्रीज भी हैं, यूरोप के भी दो देश हैं इसमें, बेलारूस और अजरबैजान। ध्यान रखना, 17 राष्ट्रों और 10 अंतरराष्ट्रीय संगठनों को पर्यवेक्षक का दर्जा भी मिला हुआ है, यानी अलग-अलग देश और अलग-अलग अंतरराष्ट्रीय संगठन इसकी बैठकों में भाग लेते हैं और उनको पर्यवेक्षक का दर्जा मिला हुआ है। अब आपसे पीटी में जो क्वेश्चन बन सकता है वो इस तरीके से बन सकता है कि भाई NAM का संगठन गुटों से निरपेक्ष रहने के लिए 1961 में किया गया, जिसमें यूरोप का कोई देश शामिल नहीं है। तो आपको लगेगा यूरोप के किसी देश को शामिल होने की क्या जरूरत है, है ना। ध्यान रखना, यूरोप की भी दो कंट्रीज इसमें शामिल हैं। बात समझ में आ गई? पीटी में अगर कोई डीप क्वेश्चन बना, वैसे याद रखने की आपको कोई ज्यादा जरूरत है नहीं इसमें। तो ये हो गया भाई 120 सदस्य। NAM के प्रमुख सिद्धांत, आपसे कोई पूछे ना NAM के सिद्धांत क्या है, तो पांच सिद्धांत तो पंचशील वाले चेप देना, और जो बच्चा शुरू से मेरी क्लास देख रहा है उसे पंचशील के पांचों सिद्धांत बहुत अच्छे से याद हो गए होंगे, क्योंकि मैं कई राउंड पढ़ा चुकी हूँ। मेरी ना ये आदत रहती है, आप जितना भी बोलो कि मैम रिपीटेशन हो रहा है, मुझे पता है ना बच्चों को याद क्या होगा। पंचशील मुझे एक, एक मिनट लगेगा। पांच सिद्धांत हैं भाई, क्षेत्रीय अखंडता और संप्रभुता का सम्मान करेंगे राष्ट्र, एक दूसरे के सैन्य और आंतरिक मामलों में हस्तक्षेप नहीं करेंगे, गैर आक्रामकता, समानता और परस्पर लाभ पे रिश्ते बनाएंगे, शांतिपूर्ण सह अस्तित्व और आर्थिक सहयोग के आधार पे संबंध स्थापित करेंगे। भाई एक तो ये सिद्धांत हो गए गुटनिरपेक्ष आंदोलन के। इसके साथ ही ध्यान रखना, जो बांडुंग में जो 10 सिद्धांत बना दिए गए थे वो सारे के सारे सिद्धांत गुटनिरपेक्ष आंदोलन में शामिल होंगे। अच्छा, क्या शामिल हो सकते हैं? जिन अमानवीयताओं को इन राष्ट्रों ने झेला था उन सब का विरोध करेंगे, ये उपनिवेशवाद का विरोध करेंगे, साम्राज्यवाद का विरोध करेंगे, रंग भेद का विरोध करेंगे, इसके साथ ही निशस्त्रीकरण का समर्थन करेंगे, अंतरराष्ट्रीय संगठनों का समर्थन करेंगे। यही मोटी मोटी सारी बातें इसमें शामिल है। एक बार फटाफट नजर इस पे डालिए, क्या है संयुक्त राष्ट्र चार्टर में वर्णित इसके उद्देश्यों एवं सिद्धांतों में मूलभूत मानवाधिकारों का सम्मान करना। भाई जितने भी गुटनिरपेक्ष आंदोलन के देश हैं, जो भी बेसिक ह्यूमन राइट है, जो भी बेसिक बेसिक मानव मूल अधिकार हैं, उन सब का ये सम्मान करेंगे, स्वाभाविक सी बात है। तो मानव मूल अधिकारों के सम्मान की बात करते हैं, राष्ट्र की संप्रभुता और क्षेत्रीय अखंडता के सम्मान की बात करते हैं। जितने भी निर्जातीय समूह हैं या सभी राष्ट्रों, चाहे वो छोटा राष्ट्र है या बड़ा राष्ट्र, के मध्य समानता के सिद्धांत की बात करेंगे कि भाई प्रत्येक राष्ट्र समानता के आधार पर वार्ता करे, चाहे अमेरिका है या फिर वो हम ये कह सकते हैं कि मालदीव्स है, समानता के आधार पर बात होनी चाहिए, तो इसकी इसका समर्थन करेंगे। आंतरिक मामलों में हस्तक्षेप की बात नहीं करेंगे। यूएन के चार्टर के अनुरूप जो व्यक्तिगत या सामूहिक रूप से प्रत्येक राष्ट्र के आत्म संरक्षण के अधिकार का, वही प्रत्येक राष्ट्र को अपने आत्म संरक्षण का अधिकार है, उसका समर्थन करेंगे। क्या व्यक्ति के मूल अधिकारों का समर्थन, आंतरिक मामलों में हस्तक्षेप नहीं, प्रत्येक राष्ट्र चाहे वो बड़ा है या छोटा समानता के आधार पर रिश्ते बनने चाहिए, और साथ ही प्रत्येक राष्ट्र को आत्मसंरक्षण का अधिकार होना चाहिए। यही मूल मान्यताएं हैं।
इसके साथ ही हम देखेंगे कि महाशक्ति के विशिष्ट हितों के लाभ हेतु सामूहिक सुरक्षा समझौतों का उपयोग ना करना और किसी भी देश द्वारा अन्य देशों के विरुद्ध दबाव का प्रयोग ना करना। इस बात का समर्थन करेंगे ना कि भाई अंतरराष्ट्रीय राजनीति में कोई एक देश दूसरे देश के ऊपर अनावश्यक दबाव ना डाले अपने हितों को पूरा करने के लिए, या अपने राष्ट्रीय हितों को पूरा करने के लिए दूसरे देश के ऊपर युद्ध ना कर दे। इन सारी अवधारणाओं का ये राष्ट्र समर्थन करेंगे। क्यों करेंगे? क्योंकि इन्होंने शोषण झेला है, अन्याय झेला है और एक सदियों से हम ये कह सकते हैं कि 100, 200, 200, 250 साल की गुलामी के बाद यदि हम भारत का ही एग्जाम्पल लें, ये स्वतंत्र हुए, भाई स्वतंत्र विदेश नीति चाहते हैं और साथ ही विश्व में समानता के आधार पर विकास हो, इस अवधारणा में विश्वास रखेंगे। याद रखना, जब आप इस तरीके से सोचोगे ना तब आप एग्जाम में लिखोगे तो आपके पास पॉइंट की कमी नहीं होगी, अदरवाइज आपको सोचना पड़ जाएगा कि हम लिखें कैसे। और इसको याद करने का एक और तरीका होता है, जैसे आप इसको याद कर, कर सकते हो अलग अलग पार्ट्स में डिवाइड करके। सुनना इस बात को, जैसे भाई राजनीतिक आधार पे इन राष्ट्रों की क्या सोच थी, राजनीतिक आधार पे क्या सोच होगी कि दो राज्यों के बीच में समानता के आधार पर रिश्ते निर्मित होंगे, दो राष्ट्र आंतरिक मामलों में हस्तक्षेप नहीं करेंगे, प्रत्येक राष्ट्र को आत्मसंरक्षण का अधिकार होगा, है ना। या हम देखें कि जो अंतरराष्ट्रीय राजनीति में जो अंतरराष्ट्रीय संगठन है उनका समर्थन करेंगे, ये राजनीतिक आधार पे इनकी सोच हो गई। सामाजिक आधार पे क्या सोच होगी इनकी, उपनिवेशवाद का विरोध करेंगे, साम्राज्यवाद का विरोध करेंगे, रंग भेद का विरोध करेंगे, मानव के मूल अधिकारों के संरक्षण की बात करेंगे। इसी तरीके से आर्थिक आधार पे क्या बात करेंगे, वही उपनिवेशवाद और साम्राज्यवाद आप यहाँ पे सोच सकते हो आर्थिक आधार पे कि भाई शोषण ना हो किसी भी तरीके से, प्रत्येक राष्ट्र को विकास के समान अवसर मिले, एक राष्ट्र अपने हितों को पूरा करने के लिए दूसरे राष्ट्र के ऊपर आक्रमण ना कर दे। तो जब आप इस तरीके से सोचते हो, आर्थिक आधार पे क्या सोचा, सामाजिक पे क्या सोचा, राजनीतिक पे क्या सोचा, अंतरराष्ट्रीय आधार पे क्या सोचा, सांस्कृतिक आधार पे क्या सोचा, तो उसके बाद आपके पास पॉइंट्स की कमी नहीं रहती है। ठीक है, तो यही सारी चीजें इनकी थी। क्षेत्रीय अखंडता वगैरह हो गया, अंतरराष्ट्रीय विवादों का, अब अंतरराष्ट्रीय स्तर पे क्या सोचेंगे कि जितने भी अंतरराष्ट्रीय विवाद हैं उनका शांतिपूर्ण समाधान होना चाहिए, परस्पर हितों और सहयोग का संवर्धन होना चाहिए, न्याय और अंतरराष्ट्रीय दायित्वों का सम्मान होना चाहिए। ठीक है, मुझे एक बार बता दो, और याद रखना कभी भी कंफ्यूजन है ना, या ये हो रहा है कि यार पॉइंट ही नहीं दिमाग में आ रहे हैं, तो हमेशा पॉइंट्स को सात आठ पार्ट में बांट लो, राजनीतिक, सामाजिक, आर्थिक, सांस्कृतिक, दार्शनिक, अंतरराष्ट्रीय, पर्यावरण के नजरिए से, है ना, या वर्तमान में हम तकनीक के नजरिए से जो साइबर वगैरह, साइबर क्राइम वगैरह, इन सारे नजरियों से यदि आप देखते हो तो आपको हर एक में दो दो तीन तीन पॉइंट तो मिल ही जाएंगे, आसानी से लिख दोगे उसको। ठीक है, किसी को कोई डाउट यहां तक? मेरे हिसाब से कोई डाउट नहीं होगा, ठीक है, कोई डाउट नहीं है ना? चलो बहुत बढ़िया। अब वही बात है, 1961 में बेलग्रेड में इसकी स्थापना हो गई है। बांडुंग सिद्धांतों के बाद गुट निरपेक्ष की नीति के मुख्य लक्ष्यों तथा उद्देश्यों को अपनाया गया। जो बांडुंग के 10 सिद्धांत थे उनको अपना लिया गया और इन सिद्धांतों की पूर्ति गुट निरपेक्ष आंदोलन की सदस्यता के लिए आवश्यक मानदंड बन गई। ध्यान रखना, ये तय कर दिया गया कि जो राष्ट्र इन सिद्धांतों को अपनाता है वही क्या होगा, वही गुट निरपेक्ष आंदोलन का सदस्य बना रह सकता है। सीधी सी बात थी भाई। आप अगर ये कहो कि नहीं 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 नहीं, हम तो जो है उपनिवेशवाद का समर्थन करते हैं, तो जाओ आप आप गुटनिरपेक्ष आंदोलन का हिस्सा नहीं हो सकते। आपके लिए ये लगभग कंपल्शन है कि आप इन सिद्धांतों में विश्वास करोगे तभी हम गुटनिरपेक्ष आंदोलन का पार्ट बना के रखेंगे आपको, है ना। बात समझ में आई? यानी प्रत्येक राष्ट्र को अपने सिद्धांतों को इन्हीं सिद्धांतों के समकक्ष स्थापित करना पड़ेगा या इन सिद्धांतों में विश्वास करना पड़ेगा, तभी आप NAM के सदस्य बने रह सकते हो, ठीक है। यदि हम प्राथमिक उद्देश्यों की देखेंगे, प्राथमिक उद्देश्य देखेंगे तो वही जो मैंने आप लोगों को बताए थे, एक दूसरे की स्वतंत्रता, संप्रभुता, क्षेत्रीय अखंडता का समर्थन, रंग भेद नीति का विरोध, जितने भी बहुपक्षीय सैन्य समझौते हैं उनकी अवमानना और किसी भी महाशक्ति के गुट में शामिल ना होना। यदि आप गुट में शामिल हो गए, यदि आपने सी जो सीएटो, सेंटो, वार्सा पैक्ट इत्यादि सं, जो संगठन है उनमें आप शामिल हो गए, नाटो में आप शामिल हो गए, तो फिर कहीं ना कहीं आप तो गुटों में शामिल हो गए, तो फिर गुट निरपेक्ष आंदोलन में क्या काम आपका? भाई सिंपल सा फंडा है, यानी आप महाशक्तियों के गुटों में शामिल नहीं होगे। ये इसकी अगली अवधारणा थी। सभी रूपों तथा अभिव्यक्तियों में जितने भी साम्राज्यवाद के जितने भी रूप हो सकते हैं, नव साम्राज्यवाद, नव उपनिवेशवाद, शोषण के जितने भी स्वरूप हो सकते हैं, हर प्रकार का आप विरोध करोगे। तो ये मूल सिद्धांत आप यहां से बिल्कुल आसानी से समझ सकते हो और याद कर सकते हो। जितने भी नस्लवाद हैं, विदेशी अधिग्रहण है, विदेशी प्रभुत्व है कि भाई एक देश दूसरे देश के ऊपर प्रभुत्व स्थापित करे, तो इस तरीके की अवधारणाओं का विरोध करोगे, निशस्त्रीकरण का समर्थन करोगे, आंतरिक मामलों में हस्तक्षेप नहीं करोगे, शांतिपूर्ण सहअस्तित्व की बात करोगे और बल का उपयोग या उपयोग की चेतावनी को बिल्कुल अस्वीकारोगे, जैसा कि मैंने अभी बताया।
ठीक है, यही सारे सिद्धांत हैं। जित यूएन है तो उसके सशक्तिकरण की बात करोगे, अंतरराष्ट्रीय संबंधों के लोकतंत्रीकरण की बात करोगे। ये मैं थोड़ा जल्दी इसलिए पढ़ा रही हूं क्योंकि मैं मैं ऑलरेडी आपको बहुत बार ये चीजें बता चुकी हूं। मैंने जब शुरू किया था विदेश नीति का विकास, वहां पे भी बता दिया था। अभी सुन के आपको कभी कोई कंफ्यूजन नहीं रहेगा मेरे हिसाब से। अब सामाजिक आर्थिक विकास और अंतरराष्ट्रीय आर्थिक विकास का पुनर्गठन की बात करेंगे और अंतरराष्ट्रीय सहयोग समानता के आधार पर स्थापित करने की <coughs> बात करेंगे। ठीक है, तो यदि आपसे पूछे गुटनिरपेक्ष आंदोलन के सिद्धांत बता दोगे, बिल्कुल टिप्स पे बता दोगे, और उसको याद करने का तरीका भी मैंने आप लोगों को बता दिया है। ठीक है, बहुत बढ़िया। अब बात कर लेते हैं दोस्तों किसकी, इसी आंदोलन को जो स्थापित करने का श्रेय किसको दिया जाता है, भारत को दिया जाता है। ये सारी चीजें मैं आपको बता चुकी हूँ, कब इसकी शुरुआत हुई, कब ये हुआ, और ठीक है पांच मानदंड थे। हाँ, ये मानदंड जरूर याद रख लेना कि NAM में यदि कोई सदस्य शामिल होगा ना तो उसके पांच मानदंड होने जरूर, पांच मानदंड थे। यदि आप इन पांच मानदंडों को पूरा करते हो, पूर्ण करते हो, तभी आप NAM के सदस्य बन सकते हो, ध्यान रखना। और पांच मानदंड वही है कि भाई शांतिपूर्ण सहअस्तित्व, स्वतंत्र विदेश नीति का पालन करता हो वो देश, वो देश किसी गुट का सदस्य ना हो, वो देश किसी के दबाव को ना मानता हो, ठीक है। तो एक तो यही मानदंड है। उपनिवेश और साम्राज्यवाद का विरुद्ध विरोध करता हो, शीत युद्ध से संबंधित जो सैन्य गुट है उनका सदस्य ना हो, और महान शक्ति के साथ किसी की द्विपक्षीय संधि ना हो, और राष्ट्र में किसी विदेशी सैन्य बस बे, सैन्य बेस की अनुमति ना दी हो। सैन्य बेस बना देते हैं ना, जैसे पाकिस्तान में अमेरिका सैन्य बेस बना के, मैं शीत युद्ध काल की बात कर रही हूँ, बड़े स्तर पे अपनी गतिविधियों को संचालित करता था, तो सैन्य बेस ना हो। ये कुछ मानदंड थे, इन मानदंडों का यदि आप पालन करते हो तो आप NAM के सदस्य बन सकते हो, सीधी सी बात है। अब तक मुझे एक बार सिंपल सा ये बात बता दो, शुरू से लेके अंत तक की जो पूरी परिचर्चा हुई, NAM की अवधारणा कैसे पनपी, क्या सोच थी इन देशों की, कैसे बांडुंग सम्मेलन हुआ, फिर कैसे इसकी स्थापना हो गई, इसके मानदंड क्या हैं, इसके सिद्धांत क्या हैं, बिल्कुल अच्छे से समझ में आ गया। अजीम क्या बोल रहे हो, व्हाट इज यूनाइटेड नेशंस? संयुक्त राष्ट्र संघ, ध्यान रखना दोस्तों, डिटेल से हम जब एजेंसी पढ़ेंगे तब पढ़ेंगे।
संयुक्त राष्ट्र संघ एक वैश्विक, एक अंतरराष्ट्रीय संगठन है जिसका उद्देश्य है विश्व में शांति स्थापित करना। या यूएन की बहुत सारी एजेंसी हैं जो अलग अलग उद्देश्यों के लिए काम करती हैं। अभी के लिए इतना समझो अजीम कि यूनाइटेड नेशन या यूएनओ, यूनाइटेड नेशन ऑर्गेनाइजेशन, एक ऑर्गेनाइजेशन है, अंतरराष्ट्रीय ऑर्गेनाइजेशन है, यानी अंतरराष्ट्रीय संगठन है जिसमें बहुत सारे देश शामिल हैं। ठीक है, ध्यान रखना, अभी के लिए इतना ही समझ लो, बाकी फिर हम उसको डिटेल से पढ़ेंगे। वो तो बाद में हुई ना रामजपाल, बहुत अच्छा पॉइंट आपने यहाँ पे आपके दिमाग में आया, यानी आप पढ़ रहे हो कि मैम सीधी सी बात है 1971 वाली, लेकिन वो बाद में हुई और वो समय काल परिस्थिति के अनुसार हुई। और एक बात ध्यान रखना, जो भारत और रशिया की संधि हुई ना, वो सैनिक संधि नहीं थी, मतलब उसके अंदर कुछ भी लिखा हो, मतलब कुछ सैनिक बातें थी उसके अंदर की भाई, लेकिन मूलतः वो सैनिक संधि नहीं थी। ध्यान रखना, भारत और रशिया के बीच में जो हुई वो मूलतः सैनिक संधि नहीं मानते हैं हम उसको, ठीक है, तो ध्यान रखना। अब बात कर लेते हैं इसके सचिवालय या फिर इसके औपचारिक संविधान वगैरह की। यहां से पीटी में क्वेश्चन बन सकता है। NAM के पास ना तो औपचारिक संविधान है और ना ही स्थायी सचिवालय है। ध्यान रखना, NAM का कोई भी स्थायी सचिवालय नहीं है। आपसे पूछ सकता है कि भाई NAM का स्थायी सचिवालय फलाने देश में है, आप कंफ्यूज भी हो जाओगे। तो NAM का कोई स्थायी सचिवालय नहीं है, ना इसका कोई औपचारिक संविधान है। इसका प्रशासन अपदानुक्रमिक या परिवर्तनशील होता है। मान लो एक बार में एक अध्यक्ष बना दिया, <clears throat> अब जब अगली बैठक होगी, अगली बैठक तक वही अध्यक्ष रहेगा, फिर दूसरे देश को अध्यक्ष बना दिया जाएगा, फिर अगली बैठक तक वही अध्यक्ष रहेगा, फिर तीसरे देश को अध्यक्ष बना दिया जाएगा। इस तरीके से ये इसकी अध्यक्षता ना परिवर्तनशील होती है। ऐसा नहीं है कि एक ही राष्ट्र इसका अध्यक्ष हो, ऐसा बिल्कुल नहीं है। निर्णय कैसे लिए जाते हैं, तो निर्णय सर्वसम्मति से लिए जाते हैं इसमें, जिसके लिए वास्तविक समझौते की आवश्यकता होती है, एकमतता की नहीं। वास्तविक समझौते यानी आ, आ, हम बोल सकते हैं जैसे बहुमत के आधार पे मान लो, ठीक है, एक मत हो ये जरूरी नहीं है, लेकिन ज्यादा लोग जिस बात का समर्थन करेंगे उसके आधार पर निर्णय लिए जाएंगे। इसके साथ ही प्रत्येक शिखर सम्मेलन में, जैसा कि मैंने आपको बताया, एक नया राष्ट्र अध्यक्ष चुन लिया जाता है और अगले शिखर सम्मेलन तक वही देश अध्यक्षता करता रहता है। ये तो इसके कार्यशैली की बात है कि ये काम कैसे करता है, ठीक है ना। तो इसका औपचारिक संविधान है, ना इसका औपचारिक स्थायी सचिवालय है, और इसकी अध्यक्षता कैसे कैसे एक वर्ष या जब तक सम्मेलन हो रहा है तब तक वो राष्ट्र इसका अध्यक्ष बन के रहेगा। अगले सम्मेलन तक वही राष्ट्र अध्यक्ष के तौर पे काम करेगा जिस राष्ट्र को पहले सम्मेलन में अध्यक्ष चुना गया था, ठीक है।
अब भारत की गुटनिरपेक्ष नीति की यदि बात करें तो भारत की गुटनिरपेक्ष नीति भी वही होगी जो मैंने अभी तक बताया है, यानी जितने भी, अब इसमें अलग दिमाग नहीं लगाना है, गुट निरपेक्ष नीति के मानदंड होंगे, भारत भी उन मानदंडों को मानेगा, तभी तो भारत गुटनिरपेक्ष आंदोलन की शुरुआत में मुख्य भागीदार बना। जितने भी गुटनिरपेक्ष आंदोलन के सिद्धांत हैं जो मैंने अभी आपको पढ़ाए हैं, उन सारे सिद्धांतों को भारत भी मानेगा, तभी तो भारत उन गुटनिरपेक्ष आंदोलन का बड़ा नेतृत्व करता है। तो ये ध्यान रखना है कि हमारे जो प्रधानमंत्री हैं वो शुरुआत करने वाले राजनेताओं में से एक थे गुटनिरपेक्ष आंदोलन को। 1961 में इसकी स्थाप, स्थापना हो जाती है। और साथ ही बस आपको इतना याद रखना है कि सही गलत के आधार पे अंतर करके हमें सकारात्मक दिशा की ओर मोड़ना अपने आप को, अपनी विदेश नीति को, और जो भी बुरा है उसका विरोध करना, यही है गुट निरपेक्ष आंदोलन। <clears throat> जैसे यहाँ पे मैं आप लोगों को एक डिबेट और बता देती हूँ, मैंने आपको पहले भी बताया है, जो पश्चिमी चिंतक है ना, जब गुट निरपेक्ष आंदोलन बना, इसके इसके बनने की प्रोसेस तो बहुत पहले से शुरू हो गई थी, स्वतंत्रता के बाद से ही शुरू हो गई थी, जब विश्व दो धड़ों में बटा तभी शुरू हो गई थी प्रोसेस। वास्तव में ये फिर इसका पहला सम्मेलन 1961 में होता है, वो तो फिर एक औपचारिक शुरुआत हो गई। जब पश्चिमी समर्थकों के कान में बात पड़ी कि ऐसा कुछ संगठन बनाना चाह रहे हैं तीसरे विश्व के देश या नव स्वतंत्र देश, तो उन्होंने ना इसको तटस्थ कह दिया कि ये तो तटस्थ है। और तटस्थ का अभिप्राय मैं आपको पहले भी बता चुकी हूं कि मान लो रोड एक्सीडेंट में एक व्यक्ति घायल पड़ा हो और आप वहां से चुपचाप निकल जाओ, है ना, ना तो आप पुलिस को फोन करो ना अरे छोड़ो ना, मतलब हम पे क्या फर्क पड़ता है। तटस्थ का मतलब है आ, बुरे के खिलाफ भी आवाज ना उठाए, अपने शोषण के खिलाफ भी आवाज ना उठाए, चुपचाप रहे। तो पश्चिमी चिंतकों ने ये करने का कोशिश की, इसको तटस्थ कहने की कोशिश की, लेकिन ध्यान रखना गुट निरपेक्ष आंदोलन का मतलब है गुटों से निरपेक्ष रह के काम करना। इसका अर्थ ये कभी भी नहीं है कि हम तटस्थ रह के काम करेंगे। जवाहरलाल नेहरू जी ने साफ तौर पे ये कहा था कि जहां ये ये लाइन याद रखना, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, आप कभी ऐसे भी गुट निरपेक्ष आंदोलन या फिर उन्नीस सौ पैंतालीस के बाद के ऊपर मान लो कुछ पॉइंट्स आपको डालने पड़ जाएं तो कुछ स्टेटमेंट आपको याद होने चाहिए, या याद नहीं, ये अपने आप बार बार पढ़ते हो तो दिमाग में चीजें बैठ जाती हैं, इसके लिए अलग से नहीं रटना। नेहरू जी ने साफ कहा था कि भाई जहां पे भी स्वतंत्रता खतरे में हो, जहां पे न्याय संकट में हो, जहां आक्रामकता हो, जहां हम वहां पे हम तटस्थ नहीं रह सकते और होना भी नहीं चाहिए। जहां पे अन्याय हो रहा है वहां पे तटस्थ नहीं रह सकते हम और ना ही हमें होना चाहिए, यही नेहरू जी ने कहा था। और नेम का उद्देश्य यानी NAM का उद्देश्य कभी भी तटस्थ रहना नहीं था।
और इसी के संदर्भ में आप समझ सकते हो कि विश्व में जहां पे भी आक्रामकता दिखी, हिंसा दिखी, अन्याय दिखा, NAM ने सक्रियता से उसके खिलाफ आवाज उठाई है। आवाज उठाई है, इसका मतलब NAM तटस्थ नहीं था और ना ही तटस्थ रहना NAM का उद्देश्य था। ये एंगल भी आपको NAM के, जब आप NAM पढ़ते हो तो आपको पता होना चाहिए, ठीक है, ध्यान रखना। तो ये यानी इन्होंने कहा था हमारी नीति तटस्थता की नहीं है बल्कि शांति को बनाए रखने, सद्भावना की ठोस नींव स्थापित करने की दिशा में सक्रिय भूमिका निभाने की है। और इसी के साथ स्वतंत्रता की स्थिति बनाए रखने और समकक्ष देशों के साथ मिलकर अंतरराष्ट्रीय संभावना सद्भावना के लिए ठोस प्रयास करने की है। यहां तक आप एक कंक्लूजन तो समझ गए। यदि कोई पूछे कि भाई NAM तो तटस्थ आंदोलन कहते हैं, आप क्या समझते हो, तो अब आप बता दोगे ना तो NAM तटस्थ था और ना ही तटस्थ रह सकता था, और उद्देश्य हमारा क्या था ये भी आपको साफ हो गया होगा यहां तक। इसके साथ ही आप देखोगे भारत, स्वतंत्र भारत की विदेश नीति की प्राथमिकताएं थी आपके दिमाग में। हालांकि मैं पहले भी बता चुकी हूं कि जितने, केवल भारत ही नहीं, जितने भी नव स्वतंत्र देश थे उनकी विदेश नीति की कुछ प्राथमिकताएं होंगी। भाई वो स्वतंत्र अभी अभी नए नए स्वतंत्र हुए हैं, दो सौ दो सौ ढाई ढाई सौ साल के बाद, सवा दो सौ साल के बाद नव स्वतंत्र हुए हैं। भुखमरी है, निर्धनता है, निरक्षरता है, दंगे हैं, आर्थिक समाज, आर्थिक आर्थिक बोल रही हूँ, क्या बोलते हैं इसको, धार्मिक दंगे हैं, जातीय दंगे हैं, या हम कह सकते हैं भाषा के आधार पर लड़ाइयां हो रही हैं कि भाई हमें ये स्टेट दे दो, हमें ये स्टेट दे दो। अलग अलग ये रियासतों का मुद्दा है, है ना। भारत की यदि हम बात करें तो भारत के सामने बहुत सारी चुनौतियां थी। भाई हमें आर्थिक विकास करना था अपने देश का, हमें, हम मुश्किल से तो स्वतंत्र हुए, तो हमें संप्रभुता, संप्रभुता का मतलब क्या होता है, हम आंतरिक मामलों में स्वतंत्र होने के साथ साथ बाह्य मामलों में भी स्वतंत्रता से निर्णय लेंगे, यानी हमें अपनी विदेश नीति की स्वतंत्रता का संरक्षण करना था, है ना। ये भी हमारी प्राथमिकता थी। हम किसी के दबाव में काम नहीं करेंगे, हम किसी अंतरराष्ट्रीय, हम किसी अन्य देश के विचारधारा के आधार पे नहीं बदलेंगे अपने आप को। भाई सिंपल सी बात है, ये हमारी प्राथमिकताएं थी। राष्ट्र की संप्रभु तथा अखंडता को सुनिश् ये सुरक्षित रखना था। आप देख रहे हो कि जैसे ही स्वतंत्र होता है भारत, इतने सारे मुद्दे थे भारत के सामने, रियासतों के मुद्दे अलग चल रहे हैं, अलग अलग ये पूर्वोत्तर की अलग समस्याएं बाद में जन्म ले लेती हैं, पंजाब की समस्या जन्म ले लेती है, खालिस्तान वाला मुद्दा वो फिर से चर्चा में है आजकल, कभी अलग से डिस्कस करेंगे उस पे, है ना। तो इतनी सारी समस्याएं थी, तो भारत का सीधा कंसेप्ट था भाई हमें अपनी समस्याओं का समाधान करना है और वो समाधान हम अपने आप करेंगे, हाँ हम किसी गुट में शामिल नहीं होंगे उसके लिए, ठीक है। इसके साथ ही विश्व शांति हम चाहते थे, ये हो गया आपका। और एक इंपॉर्टेंट यहां पे आप ध्यान रखना, एक इंपॉर्टेंट पार्ट क्या है, नेहरू जी की यदि बात करें, नेहरू जी लोकतंत्र के समर्थक थे, उदारवादी लोकतंत्र का समर्थन करते थे नेहरू जी, लेकिन फिर भी वो यूएसए के नजदीक नहीं गए, भाई यूएसए के गुट में शामिल नहीं हुए, फिर भी वो सी सीएटो सेंटो जैसी संधियों के पार्ट नहीं बने, है ना। तो ध्यान रखना, हम एक विचार में विचार रखते हैं, मतलब विचार में विश्वास रखते हैं नेहरू जी लोकतंत्र में, लेकिन फिर भी यूएसए की पार्टी में शामिल नहीं हुए। बात यहीं खत्म नहीं होती। दूसरी ओर भी यदि हम देखें, नेहरू जी तो समाजवादी विचारधारा में भी विश्वास रखते थे, समाजवादी मॉडल अपनाया उन्होंने। समाजवादी विचारधारा रखने के बावजूद हम यूएसएसआर के गुट में शामिल नहीं हुए। क्यों नहीं हुए? क्योंकि हम बैलेंस करके चलना चाहते थे, हम अतिवादिता में नहीं चा, जाना चाहते थे। ना तो पूरी तरीके से हम पूंजीवादी व्यवस्था को अपनाना चाहते थे, ना पूरी तरीके से साम्यवादी व्यवस्था को अपनाना चाहते थे। इसलिए नेहरू जी की जब नीति बनेगी तो वो मिश्रित अर्थव्यवस्था को लेके आते हैं, पूंजीवाद भी समाजवाद भी, लोक कल्याण का आदर्श सामने है। हमें अधिनायकवाद में नहीं जाना, हमें डेमोक्रेसी चाहिए। यानी जो तत्व हमें आवश्यक लगे वो हमने यहां से लिए, जो वहां से जरूरी लगे वो हमने वहां से लिए, और हम एक संतुलन बना के चले। संतुलन बना के चले तभी तो आज भी हमारा लोकतंत्र जीवित है और हम आर्थिक विकास की दिशा में भी प्रगतिशील हैं, प्रगति कर रहे हैं, है ना। ये मत कह देना वहां पे हम तो एकदम जो है बर्बाद हो गए हैं और फलाना हो गया है, मतलब रोना नहीं रोना होता है एग्जाम हॉल में, ठीक है, कि नकारात्मकता नहीं होनी चाहिए आपके अंदर। आपको दिख रहा है भले ही, हाँ आप कुछ कह सकते हो कि भाई विकास दर जितनी होनी चाहिए थी उससे कम है या फिर जीडीपी इत्यादि की, लेकिन बिल्कुल नेगेटिव नहीं बोल सकते हो, ठीक है। इस बात का ख्याल रखना, बीच बीच में आप लोगों को बताना पड़ता है। तो ये वही सारी चीजें लिखी हैं कि हम इन जैसे संगठनों में नहीं गए, ना नाटो में, ना सिएटो सेंटो इत्यादि में, ठीक है। तो ये सारी चीजें हमने देखी, ना ही हम समाजवाद के समर्थक थे, लेकिन फिर हम हमने हम यूएसएसआर के नजदीक नहीं गए। यानी भारत की जो गुटनिरपेक्ष नीति थी ना, गुट निरपेक्षता की नीति, वो अंतरराष्ट्रीय संबंधों की यथास्थिति के विरुद्ध थी। यानी जो अंतरराष्ट्रीय संबंधों में गड़बड़ चल रही थी, यानी कहीं ना कहीं हम ये कह सकते हैं कि भाई उपनिवेशवाद तो चलो खत्म हो गया, लेकिन नव उपनिवेशवाद शुरू हो गया था, भाई नव साम्राज्यवाद शुरू हो गया। आप डायरेक्ट शासन नहीं है, लेकिन आप इनडायरेक्टली तो किसी देश की विदेश नीति को अपने अनुरूप बदलवा रहे हो, परिवर्तित करवा रहे हो। तो इन सब अवधारणाओं का भारत विरोध करता था और जितने भी विरोध के आधार हैं, चाहे उपनिवेशवाद है, साम्राज्यवाद है, नस्लीय भेदभाव है और नव उपनिवेशवाद, भारत इन सब का विरोध करेगा।
सभी राज्यों की संप्रभुता की वकालत करेगा और सभी राष्ट्रों के बीच मैत्रीपूर्ण संबंधों का समर्थन करेगा। तो भारत की, पहले मैंने आप लोगों को गुटनिरपेक्षता की ओवरऑल अवधारणा बताई और यहां आपको भारत का एक थॉट बता दिया कि भारत के क्या विचार थे, भारत के क्या सिद्धांत थे। भारत डेमोक्रेसी और समाजवाद में विश्वास रखता है, लेकिन फिर भी अतिवादी धड़ों में शामिल नहीं हुआ। हमने बैलेंस को अपनाया और जितने भी विरोध के, जितने भी शोषण के स्वरूप थे, उन सब का भारत विरोध करेगा। और इसके साथ ही निशस्त्रीकरण, निशस्त्रीकरण की शुरुआत उन्नीस सौ बावन में भारत और आयरलैंड करते हैं। उन्नीस सौ तिरसठ में जो पीटीबीटी एक संधि होती है उस पे भारत साइन करता है, यानी निशस्त्रीकरण की दिशा में भी भारत प्रयास कर रहा है, वो भी हमारा एक, एक लक्ष्य रहा है। इसके साथ ही संयुक्त राष्ट्र संघ को मजबूत करने का समर्थन करता है भारत हमेशा, कि भाई वैश्विक शांति स्थापित हो जाए, उसका समर्थन भारत हमेशा करता है। इस प्रकार भारत की जो गुटनिरपेक्ष नीति है वो क्या होगी, सामाजिक और आर्थिक समस्याओं को प्राथमिकता के आधार पर संबोधित करने पर जोर देती है। बता दो यहां तक किसी भी बच्चे को कोई दिक्कत? मैम भारत को क्या बोल रहे हो मनीष, गुटनिरपेक्ष राष्ट्रों को एक साथ ला के यूक्रेन युद्ध को समाप्त करने की कोशिश करनी चाहिए। इतनी हेडेक कोई नहीं लेता बेटा। अंतर्राष्ट्रीय राजनीति में ध्यान रखना, भारत के बहुत सारे हित जुड़े हुए हैं रशिया के साथ। भारत डायरेक्टली रशिया की आलोचना करने से भी बचेगा और ला के फिर, फिर, फिर तो एक और युद्ध स्थापित हो जाएगा, है ना। गुटनिरपेक्ष देशों के पास इतनी शक्ति है क्या कि वो रशिया जैसे देश का विरोध करे, या फिर कर सकते हैं अमेरिका को साथ मिला के, लेकिन उससे क्या होगा, एक तीसरे विश्व युद्ध की स्थिति उत्पन्न हो जाएगी। इसलिए अपने आप शांत हो जाएंगे लड़ झड़ के, और कुछ नहीं निकलना। युद्ध किसी भी स्थिति का सॉल्यूशन नहीं होता है, ध्यान रखना, ना तो पर्सनल लाइफ में, ना प्रोफेशनल लाइफ में, ना अंतर्राष्ट्रीय संबंधों में। उसका अंत निश्चित है और उसके अंत के बाद पे पछताना निश्चित है उनका, है ना। तो ये कोई सॉल्यूशन नहीं है बिल्कुल भी, ठीक है। सही बात है रामजपाल, क्यों कुल्हाड़ी पे मारे। टुडे is first class, Sattu की फर्स्ट क्लास है, कोई बात नहीं, पिछली क्लास जरूर सुन लेना, फिर बहुत अच्छे से बुझेगा, फिर बहुत अच्छे से समझ में आएगा, ठीक है। क्या बोल रहे हो मैम, पाकिस्तान ने सीटीबीटी पर भी साइन, पाकिस्तान सीटीबीटी हम अलग से पढ़ेंगे मैम, नोट्स नहीं बना पा रहे हैं। नोट्स मैंने आपको कल तरीका बताया था बनाने का, है ना, एक तरीका मैंने छोटा सा पाँच दो मिनट में बताया था, ध्यान रखना, उसी आधार पे आपको नोट्स बनाने हैं। अब देख लो एक बार, गुट निरपेक्षता के कारण क्या होंगे? जितने भी आ, मैंने अभी आप लोगों को बातें बताई हैं वो सारे गुट निरपेक्ष आंदोलन के कारण हैं, ठीक है। कि भाई आप कह सकते हो कि भाई स्वतंत्रता नहीं गंवा, मतलब मोटे तौर पे जितनी बातें मैंने अभी तक बताई ना वो गुट निरपेक्ष आंदोलन के कारण है। और उसमें मैंने तीन चार चीजें एक्स्ट्रा बता दी थी कि भाई नव स्वतंत्र देश स्वतंत्र विदेश नीति चाहते थे, नव स्वतंत्र देश राजनीति में फंसना नहीं चाहते थे, उनकी अपनी प्राथमिकताएं थी, अंतरराष्ट्रीय शांति स्थापित करना चाहते थे, आर्थिक विकास करना चाहते थे, और यदि वो सैनिक गुटबंदी में फंसते तो कहीं ना कहीं उनकी प्राथमिकताएं प्रभावित होती, उनकी विदेश नीति प्रभावित होती, उनकी स्वतंत्रता प्रभावित होती, है ना। वही सारी चीजें यहाँ पे लिखी है। भाई निर्णय लेने की स्वतंत्रता को गंवाना नहीं चाहते थे, उनका मोटा मोटा एक बार देख लो, आप बोलोगे कि मैम पढ़ाया नहीं। निर्णय लेने की स्वतंत्रता को गंवाना नहीं चाहते थे, बता चुकी हूँ। आर्थिक विकास करना चाहते थे, बता चुकी हूँ। अंतरराष्ट्रीय शांति को बढ़ावा देना बहुत ज्यादा जरूरी था, क्योंकि यदि अंतरराष्ट्रीय शांति नहीं होगी तो वो राष्ट्र जो अभी अभी स्वतंत्र हुए हैं वो विकास कैसे कर पाएंगे। तो कहीं ना कहीं इन राष्ट्रों का ध्येय था अंतरराष्ट्रीय शांति को स्थापित करना, है ना, और साथ ही अंतरराष्ट्रीय तनाव को कम करना में अपनी सकारात्मक भूमिका निभाना। ये सारे के सारे बेसिकली कारण थे आ, किसके, आ, इसके NAM के शुरुआत के, ठीक है। इसी तरीके से यहाँ पे सारी चीजें लिखी गई हैं, आप इसको पढ़ लेना। क्रक्स मैं आप लोगों को बता चुकी हूँ। जैसे इन्होंने कहा भा, भारत की जो धारणा है ना कि सत्य, न्याय और कल्याण पर किसी एक धर्म या दर्शन का एक अधिकार नहीं है, और साथ ही गुट निरपेक्षता की नीति को अपनाने के लिए घरेलू राजनीतिक क्या परिस्थितियां भी जिम्मेदार थी। यदि हम भारत की बात करें तो हमारी घरेलू राजनीतिक परिस्थितियां भी इसके लिए जिम्मेदार थी, क्योंकि घरेलू, मान लो हम घरेलू स्तर पे बहुत स्ट्रोंग होते, हालांकि फिर तो हम किसी गुट में शामिल ही नहीं होते, हम अपना अलग गुट बनाते, लेकिन इतने भी स्ट्रोंग नहीं होते, मतलब ठीक ठाक सिचुएशन होती, आंतरिक स्तर पे कोई चुनौतियां नहीं होती, तो फिर हम हम भी मतलब क्या है, हम भी कुछ ऐसा तूफानी करते। लेकिन हमारी परिस्थितियां ऐसी नहीं थी ना कि हम अपनी प्राथमिकताओं को छोड़ के गुटों में शामिल हो जाएं। हमारे सामने बहुत सारी प्राथमिकताएं थी जो मैं आपको बता चुकी हूं। क्या पढ़ा हमने, गुटनिरपेक्ष आंदोलन क्या है, क्या इसकी पृष्ठभूमि है, क्या इसके सिद्धांत हैं, क्या इसके मानदंड हैं, <clears throat> कब ये शुरू हुआ, भारत का क्या रोल रहा, भारत ने क्यों अपनाया गुटनिरपेक्ष आंदोलन को, भारत ने अतिवादी सिद्धांत, चाहे वो पूंजीवादी है या साम्यवादी है, उसको क्यों ना अपना के बैलेंस का रास्ता अपनाया, भारत की फिलोसफी क्या है, भारत के विचार क्या हैं, है ना, ये सारे पॉइंट हम अच्छे से पढ़ चुके हैं। और साथ में हमने देखा कि क्या कारण थे गुट निरपेक्ष आंदोलन को अपनाने के, उन सारे कारणों पे भी हमने चर्चा कर ली है। यहां तक किसी भाई या बहन को, किसी दोस्त को, किसी आ, क्या देवियों और सज्जनों कोई डाउट है तो पूछ लो, और अगर नहीं डाउट है तो कृपया करके थम्स अप दे दो। बफरिंग हुई थी क्या? मुझे तो अभी सही दिखाई दे रही हूं, मैं एकदम अच्छे से पढ़ा रही हूं आप लोगों को। राष्ट्रपति कहां से आ गया? बीच आ गए बीच में। Thank you stranger girls. Buffering हो रही है, ऐसा है रहा क्या? एक तो ना आगे ना अफवाहें मत फैलाओ भाई, मतलब मैं अपने आप को सही दिखाई दे रही हूँ, हो सकता है मतलब एक दो सेकंड के लिए हुई हो, लेकिन अभी बिल्कुल सही है ना, कोई डाउट नहीं है, सब कुछ क्लियर है। मैम NAM यूएनओ का मेंबर, NAM यूएनओ का मेंबर थोड़ी ना बनेगा, NAM कोई एक देश थोड़ी ना है भाई, कैसी बातें करते हो। यूएनओ के मेंबर राज्य बनेंगे ना भाई, राज्य का मतलब होता है अंतरराष्ट्रीय राजनीति में देश, राष्ट्र बनेंगे ना, तो सिंपल सी बात है। NAM के बहुत सारे सदस्य, इनफैक्ट सारे के सारे सदस्य यूएन के मेंबर हैं, ऑटोमेटिक सी बात है, है ना। तो NAM अलग से यूएन का मेंबर क्यों बनेगा? मैम आपने इतनी पॉलिटी पढ़ाई है, राष्ट्रपति यूं ही आ जाते। <laughs> नहीं, ऐसी बात नहीं है, चलो कोई बात नहीं, आप लोगों को कोई डाउट नहीं है, बिना बात की तफरी मार रहे हो। अब हमारा मेन मुद्दा आता है प्रासंगिकता पे। प्रासंगिकता का मतलब क्या होता है? रिलेवेंस, कि क्या आज इसकी प्रासंगिकता है, क्या ये आज भी सही है या इसकी स्थाप इसको स्थापित रखने की कोई जरूरत है। तो मेन मुद्दा उठा जब उपनिवेशवाद, जब जब शीत युद्ध का अंत हो गया उन्नीस सौ इक्यानवे में, 1991 में यूएसएसआर का विघटन हो गया, दो दादा के स्थान पे एक दादा रह गया, मतलब इसको ये मत सोचना दादा ही थे, एक यूएसएसआर यूएसए, अब यूएसएसआर का विघटन हो गया, अब एक ध्रुवीय विश्व हो गया, यानी विश्व का ध्रुव एक हो गया। पहले विश्व के दो ध्रुव थे, अब एक ध्रुव हो गया, यानी पूरे विश्व की शक्ति यूएसए के आसपास ही मंडराएगी। ऐसे में कुछ लोगों ने ये कहा, कुछ हम ये कह सकते हैं इंटेलेक्चुअल्स ने ये कहा, बौद्धिक लोगों ने ये कहा कि देखो भाई, NAM की जो स्थापना हुई थी ना, वो इसीलिए हुई थी ताकि गुटों से अलग रह के ये राष्ट्र अपने आर्थिक, सामाजिक, राजनीतिक, जो भी सांस्कृतिक विकास का काम कर सके।
पे ध्यान दे सकें, स्वतंत्र विदेश नीति को फॉलो कर सकें। अब तो विश्व में गुट ही नहीं रहे, अब तो विश्व में गुट ही नहीं रहे, तो ऐसे में NAM की कोई जरूरत नहीं रह गई है। ये विवाद शुरू हुआ, ये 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 मुद्दा शुरू हुआ। इसी मुद्दे को हम ढूंढेंगे कि आखिर आज NAM की रिलेवेंस क्या है, आज NAM की प्रासंगिकता क्या है। यानी शीत युद्ध की विचारधारा के विरोधी गठबंधन के तौर पे इसको देखा जाता है। जब शीत युद्ध समाप्त हुआ तो इसकी प्रासंगिकता के ह्रास पे क्वेश्चन उठा। कई भारत सहित जो NAM के कई सदस्य राष्ट्र हैं, नागरिकों की आर्थिक स्थिति में सुधार हेतु पूंजी उपलब्ध करवाने, या हम कह सकते हैं कि जो बेहतर प्रौद्योगिकी के साथ विकसित विश्व के साथ अपनी संलग्नता को सुदृढ़ कर रहे हैं। इससे मतलब ये ये जो पॉइंट है आपको बहुत अच्छे से समझाऊंगी। एक साथ लाने हेतु NAM के प्रभावी एजेंडे का दायरा संकुचित हुआ। मतलब ये कहा इसमें कि देखो, आप अमेरिका के नजदीक जा रहे हो, आप उससे अलग अलग समझौते कर रहे हो, संधियां कर रहे हो, सैनिक तौर पे आप उससे जुड़ रहे हो, तो गुट निरपेक्षता कहाँ रही? एक तो आधार इन्होंने ये बताया कि गुट ही नहीं रहे तो कोई जरूरत नहीं है गुट निरपेक्षता, मतलब आंदोलन की, इसकी कोई प्रासंगिकता नहीं है। दूसरा आधार इन्होंने बताया कि आप तो एक राष्ट्र के साथ अलग अलग स्तर पे संबंध स्थापित कर रहे हो, तो फिर आप तो यानी उस राष्ट्र के साथ और नजदीकी से जुड़ गए, यानी गुटनिरपेक्ष आंदोलन का कोई मतलब ही नहीं रहा। पूंजी के लिए जुड़ गए, तकनीक के लिए जुड़ गए, सैन्य हथियारों के लिए जुड़ गए, तो गुटनिरपेक्षता कैसी? तो ऐसे में हम क्या प्रत्युत्तर देंगे, हमारा क्या स्टैंड होना चाहिए? गुट निरपेक्षता का मतलब क्या है? गुट निरपेक्षता का मतलब है प्रत्येक प्रकार के अन्याय, प्रत्येक प्रकार के शोषण, प्रत्येक प्रकार की अमानवीयता, प्रत्येक प्रकार की असमानता का विरोध करना। और वर्तमान में भले ही पुरानी चुनौतियां खत्म हो गई, शीत युद्ध का अंत हो गया, गुट निर गुटों का अंत हो गया, लेकिन पुरानी चुनौतियां खत्म हो गई, नई चुनौतियां तो उत्पन्न हो गई, नई नई चुनौतियां तो सामने प्रकट हो रही हैं। तो ऐसे में गुट निरपेक्ष आंदोलन इन चुनौतियों से निपटने में एक महत्वपूर्ण आधार स्तंभ साबित हो सकता है। इसलिए NAM की रिलेवेंस ना तो खत्म हुई है और तब तक खत्म नहीं होगी जब तक विश्व व्यवस्था में ये चुनौतियां रहेंगी। और चुनौतियां कभी खत्म नहीं होंगी, इंसान के जीवन से चुनौतियां खत्म नहीं होती, है ना, ध्यान रखना। यही हम आगे पढ़ेंगे। यानी इसकी विश्वसनीयता में कमी आई है क्योंकि निरर्थक, कई लोगों ने कहा कि ये तो निरर्थक वार्ता मंच है, इसका कोई अस्तित्व रहा ही नहीं, इसकी कोई रिलेवेंस नहीं रही। समस्या और खतरों को साथ ये अच्छे से डील करने में भी असमर्थ रहा है। और साथ ही विकासशील देशों की शांति, सुरक्षा और आर्थिक विकास को सुनिश्चित करने से जो संबंधित चुनौतियां हैं उनके मध्य अल्प सहमति हमेशा देखी गई। मतलब इस इस बात पे भी क्वेश्चन मार्क उठाए गए कि NAM जो काम कर रहा है ना, एक तो उसका तरीका सही नहीं है, देशों के मध्य ही अल्प सहमति है, आपस में ही अल्प सहमति है, आप सहमति नहीं हो रहे हो विकास के मुद्दे पे या फिर अन्य मुद्दों पे, तो फिर क्या रिलेवेंस है। एक निरर्थक वार्ता मंच बन गया है, यानी कोई कंक्लूजन पे नहीं निकल रहे हैं NAM के माध्यम से, तो इसका कोई मतलब नहीं है। यानी मोटे तौर पे हम NAM की प्रासंगिकता को तीन आधारों पे डील करेंगे, यानी तीन आधार बताए इसकी प्रासंगिकता खत्म होने के। एक आधार तो बनाए बताया कि शीत युद्ध की ही समाप्ति हो गई, खत्म हो जाना चाहिए। दूसरा आधार बताया कि आप जो महाशक्तियों के साथ अलग अलग समझौते कर रहे हो, संबंधों को सुदृढ़ बना रहे हो, तो ऐसे में फिर गुटों, आप एक तरीके से गुटों में ही शामिल हो गए। भाई आप यूएसए के साथ हर प्रकार के संपर्क, हर प्रकार के संबंध बना रहे हो, तो आप यूएसए के गुट में ही शामिल हो गए एक तरीके से, ये कहना है कुछ आलोचकों का। तो ऐसे में गुट निरपेक्ष आंदोलन का कोई प्रासंगिकता नहीं है। तीसरा ये कहना है कि एक तो ये निरर्थक वार्ता मंच है, अगला भाई इसकी बैठक के समय पे नहीं होती, इसके देशों में आपस में ही सहमति नहीं है, तो ऐसे में ये निरर्थक है, ठीक है, और ऐसे में इसकी कोई प्रासंगिकता नहीं है। इन सब आधारों पे आलोचना की जाती है इस बात की कि NAM की वर्तमान में कोई प्रासंगिकता है। और एक चौथा आधार ये दे दिया जाता है कि भाई बहुत सारे वैकल्पिक मंच उभर रहे हैं, आपको यदि अपने हितों की पूर्ति करनी है तो उन मंचों के माध्यम से पूरा कर लो, जैसे ब्रिक्स है, इब्सा है, रिक है, है ना, एससीओ है, जी ट्वेंटी है, इनके माध्यम से हितों की पूरी पूर्ति कर लो, NAM को बनाए रखने की क्या जरूरत है। तो जब भी, भी आप क्वेश्चन लिखोगे ना, आपको यह भी पता होना चाहिए ना बाबू कि हम आ, कैसे कैसे जो आलोचक हैं वो किन किन आधारों पे NAM को अप्रासंगिक बता रहे हैं, तभी तो हम बताएंगे प्रासंगिक कैसे है। समझ में आया किन किन आधारों पे जो आ, आ, जो क्या कहते हैं आलोचक हैं इसको अप्रासंगिक बताएंगे। तो बेसिक चार आधार हैं, आपको समझ में मेरे हिसाब से आ गया होगा। भारत का भावी मुख्यमंत्री, भारत के भावी मुख्यमंत्री जी, वैसे पढ़ने लिखने की खास जरूरत है नहीं आपको। कह रहे हैं मैम आप कौन सा विषय पढ़ा रही हैं? बच्चे आपने थंबनेल नहीं देखा? अच्छा हो सकता है क्लास डायरेक्ट शुरू होगी, क्योंकि मैं अंतरराष्ट्रीय राजनीति पढ़ा रही हूँ, इंटरनेशनल रिलेशंस पढ़ा रही हूँ। अच्छा है बीच बीच में ऐसे बच्चे भी आने चाहिए। <laughs> बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। ये नहीं मतलब मैं, अगर आपके अंदर डिटर्मिनेशन है तो बिल्कुल बनोगे यार, क्यों नहीं बनोगे। डिटर्मिनेशन ना लाइफ में होना बहुत ज़रूरी है। मैं रात पाँच बजे सोई हूँ सुबह। एक्चुअली हमारे यहाँ पे सर का ट्रांसफ़र हुआ, वो जो डीएम बन के जा रहे हैं दूसरे डिस्ट्रिक्ट में, तो उनकी फेयरवेल पार्टी थी। तो फेयरवेल पार्टी में ही मतलब जब डीएम बनोगे ना, एक अलग ही अनुभूति होगी, एक उत्साह हमेशा बनाए रखना। कहते हैं ना कि हम मिडिल क्लास फैमिली से हैं, है ना। कई बच्चे मुझे एक छोटे से घर से देख रहे होंगे, हो सकता है कोई बच्चा मुझे कच्चे घर से देख रहा हो, है ना। हम हमारे पास ना खोने के लिए कुछ नहीं है। मैं भी उसी बैकग्राउंड से आती हूँ, है ना। ध्यान रखना, हमारे पास खोने के लिए कुछ नहीं है, लेकिन पाने के लिए बहुत कुछ है। और हम केवल अपने लिए ही नहीं पाएंगे, हम ऐसे हजारों लोगों के जीवन को बदलने की क्षमता रखते हैं। और यदि हमारे पास वो संसाधन होंगे, यदि हमारे पास एक सही, कहते हैं कि सही संसाधन होने के साथ साथ सही हम पद पे होंगे, तो हम कितने लोगों के जीवन में रोशनी कर सकते हैं। जब डीएम बनोगे ना, एक अलग ही अनुभूति होती है, अलग फंक्शंस होते हैं आपके। अभी हमको ना, मतलब जब स्टूडेंट लाइफ होती है तो हमको दो रुपए खर्च करने से पहले सोचना पड़ता है ना। पार्ले जी खाया होगा, मैं खूब खाती थी कि सबसे सस्ता बिस्किट वही होता है, पार्ले जी। फ्री के भंडारे मिल जाएं तो बाप रे बाप दिवाली हो जाती है। यदि दिल्ली वगैरह में रहते हो तो भंडारे वहां अमीर लोग बहुत है ना, स्टूडेंट को ही लूट लूट के अमीर बने हैं, किराया खा खा के। तो वो क्या करते हैं, वो भंडारे करवाते रहते हैं, रास्ते में आपको मिल जाएंगे दाल चावल कढ़ी चावल फ्री में। तो लगता है कि बाप रे बाप दिवाली हो गई। लेकिन जब आप उस पद पे चले जाओगे, आईएएस बन जाओगे, आईपीएस बन जाओगे, आपको सोचना ही नहीं पड़ेगा, है ना। फाइव स्टार में जाके बैठोगे। देख, कुछ जीवन में कुछ भौतिकता, भौतिक सपने भी जरूरी होते हैं, है ना। तो भौतिक सपने भी हैं और आपके लिए करने के लिए भी बहुत कुछ होगा, इसलिए जान लगा दो। कम पढ़ने से नहीं होगा कि बस उठे क्लास कर ली हो गया ना, अपने आप भी आपको पढ़ना पड़ेगा। जान लगा दो बच्चे, और यदि अच्छे से मेहनत करोगे तो फिर सपने पूरे होंगे, अवश्य होंगे। ठीक है, यहां तक इसके <clears throat> आधार हमने देख लिए। अब इसका जो अगला पार्ट है ना, <clears throat> यानी जो ये बोलते हैं कि प्रासंगिकता का ह्रास हो गया है, वो पॉइंट हमने देख भी लिए, समझ भी लिए। अब हम ये बताएंगे कि देखो भाई प्रासंगिकता का ह्रास नहीं हुआ है। अब ये कहने से तो काम नहीं चलेगा, मैं कह दूं नहीं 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 प्रासंगिकता का ह्रास तो नहीं हुआ है, हमें कुछ लॉजिक देना पड़ेगा। तो वो लॉजिक हम कल की क्लास में देंगे। कल कल नहीं क्लास होगी, कल संडे है, कल मैं सिलेबस के ऊपर एक क्लास ला सकती हूँ, ध्यान रखना सिलेबस के ऊपर क्लास आएगी तो आपको टेलीग्राम चैनल पे उसका नोटिफिकेशन मिल जाएगा। ठीक है, तो कल की क्लास में हम विपक्ष के तर्क देखेंगे, जो अपने आप में आ, मेरे ख्याल से आधे घंटे का काम है। आधे घंटे के बाद फिर हम नेक्स्ट टॉपिक पे ही मूव कर जाएंगे। ठीक है, जिसमें हम देखेंगे विदेशी नीति के निर्माण की मुख्य संस्थाएं कौन कौन सी होती हैं। तो भाई बता दो एक बार, ये थोड़ा पीछे से भी हम ये देख लेंगे, जो एक आध पॉइंट हमारा छूट गया था। छूटेगा कुछ नहीं और समझ में आएगा सब कुछ। बता दो एक बार, समझ में आ गया अच्छे से? किसी का कोई क्वेश्चन है तो पूछ लो। अच्छा, इकोनॉमी की क्लास नहीं है। अरे Arvind, thank you, thank you. Ma'am PC के मैम आईआर बहुत अच्छा पढ़ा, अरे thank you Ram Kishore Sharma. पर फिर मैं इसलिए जो स्टूडेंट हैं वो बकवास, अरे कोई बात नहीं, स्टूडेंट्स की बात आप बस पढ़ाई पे ध्यान दो ना। मैम एक टाइम खाना खा के पढ़ाई कर रहा हूँ, सिर्फ खिचड़ी और सिर्फ, अरे नहीं, ऐसा ऐसा नहीं है, मतलब ऐसा नहीं करना है, खाने पीने पे ध्यान दो, अच्छे से पढ़ाई करो। मैं बस यहाँ पे एक एक छोटा फ्री की एडवाइस आप लोगों को देना चाहूंगी बच्चे। हम हम ना कई बार ये सोचते हैं कि कम पढ़ने से हो जाएगा, याद रखना कम पढ़ने से नहीं होगा। आप लोगों का कंपटीशन ऐसे लोगों के साथ है जो बहुत पैसे वाले लोग हैं भाई, जिनके माता पिता दोनों आईएएस हैं, जो शुरू से कॉन्वेंट स्कूल में पढ़े हैं, जो बारहवीं के बाद से ही इस प्रिपरेशन में लग गए हैं। यानी आपका कंपटीशन ऐसे लोगों से है, तो आपको कितनी ज्यादा मेहनत करने की जरूरत है, इस बात का अंदाजा अभी आप नहीं लगा पाओगे। आप रिजल्ट के आधार पे लगाइए ना, जितने सिलेक्ट होते हैं उनमें आप रेशियो देखिए कि कितने आईआईटीएंस हैं, कितने डॉक्टर्स हैं, और जो जो आर्ट बैकग्राउंड के लोग हैं उनका भी सिलेक्शन होता है। लेकिन आप खुद सोचो कि आप अभी यहां हो, वो यहां है। नॉलेज, राइटिंग प्रैक्टिस, सिलेबस को कंप्लीट करने के स्तर पे तो आपको इनके लेवल पे जाने के लिए कितनी मेहनत करनी पड़ेगी। इसलिए बोल रही हूं, अगर पढ़ना है तो शिद्दत से पढ़ लो, नहीं पढ़ना है, यदि कम पढ़ना है तो फिर कोई और और अपना स्टार्टअप शुरू कर दो, कुछ और काम कर लो। आईएएस आपके बस का नहीं है। फिर आईएएस है तब बस का जब मेहनत करने के लिए तैयार हो, और कितनी मेहनत, कड़ी मेहनत, धैर्य के साथ मेहनत, निरंतरता के साथ मेहनत, ध्यान रखना इस बात को। और अगर इस तरीके से मेहनत करोगे तो होगा, अवश्य होगा, फिर कोई रोक नहीं सकता आप लोगों को, ठीक है। तो इसी के साथ वीडियो को लाइक कर देना, शेयर जरूर कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, और साथ ही यदि एडमिशन नहीं लिया है तो StudyIQ की ऐप या StudyIQ की वेबसाइट पे जाके आप एडमिशन ले सकते हैं। एक पूरा का पूरा फाउंडेशन बैच है, याद रखना। आ, कितना पढ़ा दिया भाई, कितना पढ़ा दिया, ये सब पढ़ा चुकी हूं मैं आप लोगों को और सारा अच्छे से समझ में आया होगा। पीटी और मेंस का फाउंडेशन बैच है। कोर्स में एडमिशन लेने से पहले आप L D L I V E L D live code का प्रयोग कर लेना, आपको ये पूरा कोर्स मात्र अठारह हजार नौ सौ निन्यानवे में मिल जाएगा। पीडीएफ के लिए आपको LALITA DAHIYA academy Telegram channel पे जाना है, यहाँ पे आपको इस क्लास की पूरी पीडीएफ मिल जाएगी। बाकी स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए, मिलेंगे कल। जय हिंद, जय भारत, ऑल द बेस्ट.